हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा YouTube channel quick learner QL में। दोस्तों आ, कुछ दिन पहले एक मैसेज viral हो रहा था कि SIS security guard ka wardi चेंज हो रहा है। तो दोस्तों आ, वो मैसेज देख करके हम भी एक वीडियो बना दिए थे कि SIS Security company का वर्दी चेंज होने वाला है। लेकिन दोस्तों वो वीडियो बनाने के बाद आ, बहुत सारा ऐसा कमेंट आया कि हाँ कुछ ही यूनिट में ये वर्दी चेंज हो रहा है, लेकिन बहुत लोगों ने ये भी कमेंट किया कि ये फेक न्यूज़ है। तो दोस्तों इसकी आ, सत्यता को लेकर के हम आ, बहुत सारा जांच किए, चेक किए, SIS का ऑफिशियल वेबसाइट्स पे जाकर के चेक किए, कुछ यूट्यूब पे सर्च किए। उसके बाद में आ, कुछ लोग जो इस कंपनी से जुड़े हुए हैं उन लोगों से हम बात करने का कोशिश किए और ये पता करने का कोशिश किए कि वाकई में आ, ये जो वर्दी आ, जो मैसेज में दिखाया जा रहा है वो वर्दी वाकई में चेंज हो रहा है या फिर वाकई में फेक है। तो दोस्तों इसी के सत्यता को लेकर के आज हम आप लोगों को इस वीडियो में हर एक पॉइंट बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह का और वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोगों को बता दें कि वो मैसेज में ये बताया गया था कि SIS security guard का जो वर्दी है, जो कि पहले चलता था आ, आसमानी कलर का शर्ट और ब्लू कलर का पैंट, वो चेंज होकर के अब बिल्कुल पारा मिलिट्री के वर्दी जैसा आ, होने वाला है। तो दोस्तों उसी के ऊपर हम भी एक वीडियो बना दिए थे कि हाँ ये होने वाला है, लेकिन बाद में जब बहुतों का कमेंट आया कि नहीं ये फेक है, तो हम इसकी सत्यता को जांचने का प्रयास किए। तो दोस्तों उसी क्रम में जब हम SIS का ऑफिशियल वेबसाइट्स पे यानी गूगल पे जब हम जा कर के सर्च किए तो ये देखें कि वहाँ पे दो तीन अलग अलग ड्रेस हमको देखने को मिला। एक तो ये आप जो देख रहे हैं इधर आ, इसमें बिल्कुल SIS का लोगो भी लगा हुआ है, लेकिन ये दिख रहा है कि ट्रेनिंग सेंटर का है। उसी क्रम में एक और आ, मिला जिसमें देख रहे हैं कि ब्लू पैंट और ब्लू शर्ट है और उसका टोपी भी ब्लू कलर का है। तो आ, ये जो है ये आ, देखने के बाद पता चल रहा है कि ये केवल और केवल कुछ स्पेसिफिक यूनिट का है जहाँ पे इस तरह का वर्दी SIS इस्तेमाल करती है। लेकिन आ, जो वर्दी दिखाया गया था वो मैसेज में वो गूगल पे तो नहीं मिल पाया, लेकिन जब हम यूट्यूब पे सर्च किए तो दोस्तों एक दो साल पहले अपलोडेड वीडियो हमको दिखा। वो वीडियो में हम देखें कि एक फ़ोटो viral हो रहा था, आ, मतलब वो फो, एक फ़ोटो दिखाया गया था, वो फ़ोटो आप देख सकते हैं, यानी कि ये सेम फ़ोटो दो साल पहले अपलोड किया गया था यूट्यूब के ऊपर। मतलब ये कि ये वर्दी SIS के द्वारा यदि इस्तेमाल किया जा रहा है तो समझिए कि दो साल पहले से ही आ, इस वर्दी का प्रयोग में लाया जा चुका था और अभी भी इसका इस्तेमाल हो रहा है या नहीं ये तो कंफर्म नहीं बताया जा सकता है।
लेकिन ये भी नहीं कहा जा सकता है कि ये जो वर्दी दिखाया गया वो मैसेज में वो बिल्कुल ही फेक है, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि ये वर्दी दो साल पहले एसआईएस के जवान के द्वारा ही यूट्यूब पे अपलोड किया गया था, जिसमें साफ सा ये वर्दी दिखाया गया था। तो दोस्तों इससे ये डायरेक्ट क्लियर नहीं पता चल पा रहा है कि एक्चुअल में जो वर्दी दिखाया गया है वो सबको मिलने वाला है, या फिर ये भी नहीं कहा जा सकता है कि ये वर्दी एसआईएस इस्तेमाल नहीं कर रही है। तो दोस्तों इससे कुछ भी क्लियर पता नहीं चल पा रहा है। तो बाकी हम भी जब लोगों से इसके बारे में पूछे, पता करने का कोशिश किए, तो बहुतों का ये रिप्लाई आया कि हाँ, ये कुछ ही यूनिट में ये वर्दी दिया गया है। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि इसके बारे में अभी तक हम लोगों को कोई भी न्यूज़ नहीं मिला है। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि एक्चुअल में ये फेक न्यूज़ है, ऐसा कुछ नहीं है, वर्दी चेंज नहीं हो रहा, जो पहले था वही रहने वाला है। तो दोस्तों आप लोगों को हम बता दिए जो जो वर्दी हमको मिला सर्च करने के बाद जहाँ जहाँ से, वो हम आप लोगों को दिखाएं, उसके बारे में बताएं। अब ये डायरेक्ट हम नहीं कह सकते हैं कि वर्दी चेंज हो रहा है, लेकिन ये भी नहीं कह सकते हैं कि जो वर्दी उस मैसेज में दिखाया गया है वो बिल्कुल ही फेक है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि यदि S I S security company अपना वर्दी चेंज करता है तो वो आ, जो वीडियो में दिखाया गया था पहले वो ना होकर के कोई और भी हो सकता है। तो ये भ्रम में ना रहे कि चेंज हो रहा है, या फिर ये भी भ्रम में ना रहे कि चेंज नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यदि इससे related S I S security company के वेबसाइट पे यदि आ, कुछ भी न्यूज़ मिलेगा या फिर कोई भी पुख्ता सबूत मिलेगा तो ज़रूर हम आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों ये पूरा डिटेल रहा कि क्या है नहीं है उसके बारे में। बाकी तो आप खुद भी इसके बारे में पता कर सकते हैं, आपके जान पहचान के जो भी लोग आ, काम कर रहे हैं, खास करके दिल्ली साइड में, क्योंकि ये मैसेज में दावा किया गया था कि दिल्ली में ही कुछ यूनिट में चेंज हुआ है, तो आप उन लोगों से पूछ करके सारा कुछ जानकारी ले सकते हैं। और यदि आपको आ, इसमें कोई भी त्रुटि नज़र आता है तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम आ, उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे और उसको नेक्स्ट वीडियो में सही करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, उन लोगों को भी ये पता चल पाए कि इस न्यूज़ के बारे में क्या-क्या बातें फैलाया जा रहा है और क्या सही है क्या गलत है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।